हलो व्यूवार्स व्ल्कम टो यूटूब चैनल पीपल के अन्मोन लाप, सायदे और चमतकादी गुन पीपल एक ऐसा पेड़ है जिसको शास्थ्रों के नुसार बहुत ईशोड माना जाता है कहा जाता है कि पीपल के पेड़ में देवी देवताओं का वास होता है घार्थी समाज में पीपल की पूजा करना शुब माना जाता है इसके अलावा पीपल हमारे स्वास्ते को उत्तम रखने का भी बहुत अच्छा उपा है प्राकृती में हमारे उत्तम स्वास्ते के लिए अनेक जड़ी बूटिया मिल जाती है इन जड़ी बूटियों के प्रयोग से हम सदेव स्वास्त रह सकते हैं पीपल का पेड हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये अथ्यदिक ऑक्सिजन छोने वाला पेड है घर के आसपास इस पेड के होने से हमें शुद्ध ऑक्सिजन मिलती है तथा इसक दोनु समय अथार 24 घंटे ऑक्सिजन प्रदान करता है जिस से व्यक्ति अनेक समस्याओं से बच सकता है पीपल का प्रयोग अन्य कई रोगी के रुप्थाम के लिए भी किया जाता है पीपल के अन्मोला दान्तों के लिए फायदेमन है पीपल दान्तों से जुड़ी समस्य जाओं कोटी करने के लिए पीपर बहुत ही लाधायक है इसका प्रयोग करने के लिए 2 ग्राम कालि मिट्च, 10 ग्राम पीपल की जाल और कथा लें अब इसे बारी पीस कर पाउडर बना लें अब इस पाउडर से अपने दातों को साफ करें इस नातों से सम्बंदित परेशानि जैसे दान्तों की बद्बू, दान्तों का हिलना और मसुड़े का दर्दवा सडन आदी समाप्त हो जाते है जूरियों से बचाएगा पीपल, चहरे पर जूरिया होने के कारण चहरा बहुत ही बूड़ा अफसा लगने लगता है जूरियों की समस्या को खत्म करने के लिए पीपल का प्रयों लाधायक होता है इसका प्रयों करने के लिए पीपल की जड़ों को कोट कर, अब इन जड़ों को अच्छी तरह दो कर पीस लें और इसका पीस्ट बना ले अब इस पीस्ट को अपने चहरे पर लगाएं इससे चहरे से जुरिया समाप्त होने रगेंगी दाद और खुझली को दूर करे पीपल से दाद और खाच की समस्या को खत्म करने के लिए पीपल बहुत ही लादायक है इसके प्रेयों के लिए पीपल के चार पत्तों के चबाते रहने से इसके अरावा पीपल के पेड़ की चाल का काड़ा बनाकर पीने से इस से दाद और खुजली की समस्या को आसानी से कम किया जा सकता है पेट की तकलीफ को दूर करे पीपल पेट की अनिक समस्याएं जिसे कब्स, ग्यास और पेट दर्ड से राहत पाने कले लिए भी पीपल फाइदे मन होता है इसके ताजे पत्तों को पीस कर इसका रस सुबह शाम पीएं इस से लाव होता है जुखाम से मुफ्ती दिलाए पीपल, जुखाम की समस्याएं को ठीक करने के लिए भी पीपल फाइदे मन होता है इसका प्रयोग करने के लिए थोड़ा पीपल के पत्ते लें, अब इनी च्छायास में सुखा लें अब इन पत्तों को पीस कर चूर्न बना लें, अब इस चूर्न को गुंगुने पानी में थोड़ी सी मिक्ष्री के साथ मिला कर पीएं, इस से जुखाम ठीक हो जाएगा घावों को गरे ठीक पीपल से, चोट आदी के घावों को ठीक करने में भी फादिमन है पीपल चोट के घाव को भनने के लिए थोड़े पीपल के पत्तों को गर्म करें, अब इन पत्तों को घाव वाले स्थान पर लगाएं, इस से घाव जल्दी भनने लगेगा दिलाए फटी एडियों से निजाद दिलाए पीपल फटी एडियों को ठीकनने के में भी पीपल की मदद ले सकते हैं इसके प्रयोग के लिए आप पीपल के पत्तों से निकलने वाले दूद को फटी एडियों पर लगाएं इस से कुछ ही दिनों में फत्ती एडियां को मल हुने लगेंगी थैंक्स वर वाचिंग आवर वीडियो प्लीज आइकन सब्सक्राब आवर चनल थैंक यू, बाई